तो बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है friends, Indian railway recruitment board के द्वारा जो है असिस्टेंट लोको पायलट की शानदार भर्ती जो है निकल कर आ चुकी है। इस भर्ती में कौन लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, Age Limit क्या चाहिए, Selection Process क्या होगा, Application Fee क्या है, इसके अलावा कब से फॉर्म भरे जाएंगे, फॉर्म का जो है डेट भी आ चुका है और शॉर्ट नोटिफिकेशन भी आ चुका है। जो रोजगार समाचार होता है ना फ्रेंड्स, उसके थ्रू जो है सारी जानकारी इस भर्ती के रिगार्डिंग आ चुकी है, नंबर ऑफ पोस्ट और सबसे बड़ी बात इसमें कौन लोग अप्लाई कर सकता है, इसके ऊपर भी हम यहाँ पे जो है डिटेल में वीडियो को समझेंगे कि आपका जो है एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है। दसवीं पास के साथ साथ कई तरह के लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चीज़ों को समझते हैं, आइए जानते हैं इस भर्ती नोटिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है भर्ती नोटिफिकेशन का जो है शॉर्ट पीडीएफ। इस पीडीएफ में आपको इस भर्ती के रिगार्डिंग जो है सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। हम लास्ट में आपको Selection Process बताएंगे कि कितने फेज में एग्जाम होगा और उसी बेस पे आप जो यहाँ पे समझ पाएंगे। सबसे पहले समझते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो देखिए ये जो भर्ती है 20 जनवरी से ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगी, 19 फरवरी 2024 तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। बिल्कुल ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म को भरना है। इसका जो एडवर्टाइजमेंट होगा यहाँ पे देख सकते हैं जीरो वन स्लैश दो हज़ार चौबीस यहाँ पे होने वाला है। पद का नाम है असिस्टेंट लोको पायलट, ALP की वैकेंसी है और देख सकते हैं government of India ministry of railway के द्वारा जो है ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल है वो फॉर्म को अप्लाई कर सकता है इस पद के लिए और इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने का वो होने वाला है 19 फरवरी 2024। और यहाँ पे जो है आपको ऑनलाइन जो है फॉर्म को भरे जाएंगे, यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है। अब यहाँ पे देखेंगे तो बताया गया है कि ये जो वैकेंसी है CEN number zero one slash दो हज़ार चौबीस लिस्टेड हो जाएगा ऑफिशियली वेबसाइट पर। आरआरबी के जितने भी, अ, वेबसाइट्स हैं उन सब पे जो है बहुत जल्द आपको लिस्ट हो जाएगा। तो ये डेट आप याद रखिए 20 जनवरी के डेट में हम एक अलग से वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप एक फॉर्म भर के बता देंगे। तो 20 जनवरी से जो है प्रॉपर जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहे हैं। नंबर ऑफ पद की बात करें फ्रेंड्स, देख सकते हैं पांच हजार छह सौ छियानवे पदों भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। अब आप लोग बोलेंगे बहुत ही कम वैकेंसी है, तो फ्रेंड्स अब मिनिस्ट्री ऑफ Railway जाने और सरकार जाने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जाने, तो पदों की संख्या थोड़ा सा इस बार जो है कम यहाँ पे देखने को मिल रहा है, छप्पन सौ छियानवे पद हैं। Age Limit जो है 1 जुलाई 2024 को काउंट करे जाएंगे। 18 से 30 वर्ष की आपकी उम्र सीमा है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकली स्टैंडर्ड आप बिल्कुल फिट होने चाहिए। यहाँ पे जो इनिशियल Salary है वो आपका 19,900 आपको यहाँ पे दिखाया गया है और लेवल 2 जो है आपका रहने वाला है Salary का। तो Salary के मामले में जबरदस्त है। इनिशियल पे आपका 19,900 रहेगा। इसमें आपका डीए, इसके अलावा पीए, इसके वजह से मेडिकल, बहुत सारी फैसिलिटी ऐड होती है। आपके बच्चों के, अ, पढ़ाई के लिए भी यहाँ पे जो है आपको पैसे Railway देती है। इसके अलावा आपको जो है रहने के लिए हाउस भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड करे जाते हैं। तो Railway जो है ना लेवल 1 की Salary हो, मतलब ये लेवल 1 देख रहे हैं ना, या लेवल 2 की Salary हो, सबके लिए ना जबरदस्त Salary देता है। भले वो ग्रुप डी की वैकेंसी आती है ना, जो ग्रुप डी सबसे मतलब फोर्थ लेवल की वैकेंसी होती है, तो उसमें भी लेवल वन की Salary होती है ना, तो उसमें भी आपका जो है Salary ज़बरदस्त होता है। तो Salary के मामले में आपको बिल्कुल जो है टेंशन नहीं लेना है। अगर आपकी इसमें जॉब हो जाती है फ्रेंड्स, आपका लाइफ बिल्कुल सेट हो जाता है, बस एकदम लाइफ आपकी चलती है। तो Salary के मामले में जबरदस्त भर्ती होती है। तो आपका यहाँ पे जो है सीबीटी एग्जाम के बेस पे आपका सिलेक्शन होता है, यानी थ्री फेज में आपका एग्जाम होता है और इन तीनों फेज में आप अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तभी आपका जो एग्जाम क्रैक होगा और आपको सरकारी नौकरी Railway में मिलेगी। असिस्टेंट लोको पायलट आप एएलपी जो है बन पाएंगे। तो आप सबको पता है भर्ती तो आ ही गया। अब आप लोग पूछिएगा कि हम कौन से किताब के थ्रू जो है तैयारी करें, तो मैं बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी किताब मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूं। चक्षु प्रकाशन का एक किताब होने वाला है असिस्टेंट लोको पायलट के लिए। पार्ट ए इसका जो है आ चुका है भर्ती परीक्षा 2024 के लिए। बहुत ही अच्छी स्टडी गाइड है। आप इस स्टडी गाइड के थ्रू जो है आप अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, आपको 2500 जो है प्लस बहुविकल्प प्रश्न व्याख्यात्मक हल सहित आपको इस किताब में देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपको mathematics, general science, general intelligence and reasoning, current affairs, इसके अलावा जनरल अवेयरनेस जैसे जो है आपके इसमें जो है क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छा किताब है। और व्याख्यात्मक हल सहित का मतलब क्या होता है कि आपको जो है अच्छे तरीके से कई स्टेप में उसको जो है समझा समझा के जो है किताब में आपको जो है हल किया गया है, जिस बेस पे आप जो है दूसरे क्वेश्चन को भी सॉल्व कर पाएंगे। तो बहुत ही अच्छी स्टडी गाइड है, आप इस स्टडी गाइड के थ्रू जो है अपनी तैयारी कर सकते हैं। चक्षु प्रकाशन का मैंने आपको जो है बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, आप इस किताब के थ्रू जो है अपनी तैयारी कर सकते हैं। इस किताब को आप जो है बाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी किताब है, आप एक बार जरूर चेक करिए, मेरे हिसाब से अच्छा किताब है। अब चलिए समझते हैं कि आपका Age Limit क्या रखा जाएगा। देखिए Age Limit को गणना कैसे करना है। आपका एज जो है मिनिमम 18 और मैक्सिमम 30 वर्ष रखा गया है। एक सात दो हज़ार चौबीस को आपकी उम्र सीमा गणना की जा रही है, एक सात दो हज़ार चौबीस को। इस दिन आपका जो है उम्र 18 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए और जो है 30 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आप बोलेगा कि क्या अपर एज को छूट मिलेगा? जी हाँ मिलेगा। एस सी एस टी को 5 साल का अपर एज में छूट मिलेगा, यानी 35 साल हो जाएगा एस सी एस टी को। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सेंट्रल लेवल पे एस सी एस टी को 5 साल का छूट मिलता है। यहाँ पे ओबीसी को 3 साल का छूट मिल जाएगा, यानी उनका जो उम्र होगा 18 से 33 वर्ष यहाँ पे गणना किया जाएगा। तो ये आपका उम्र सीमा में छूट जो है रहने वाला है, तो इस चीज़ को विशेष ध्यान देंगे। और जो भी यहाँ पे गणना होगा Age Limit, वो आपका 1 जुलाई 2024 को गणना किया जाएगा। तो इसी जो है डेट ऑफ डेट के आप जो है एज को कैलकुलेट करने वाले हैं आप। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो यहाँ पे फिजिकली फिट होने चाहिए, आपका जो है आँख का विजन जो है बिना ग्लास का अच्छा होना चाहिए, नियर विजन आपका जो है अच्छा होना चाहिए, और must pass colour vision, binoculars vision, field of vision, night vision, ये सब जो आपके पास होने चाहिए। ये टेस्ट होगा जब आपका मेडिकल टेस्ट होगा ना, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, तो उसमें ये सब जो आपके टेस्ट होने चाहिए। अब बात आती है क्वालिफिकेशन की, ठीक है ना। थोड़ा सा मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स कि यहाँ पे जो है आ, ये नोटिफिकेशन कैसे मिलेगा आपको? देखिए नोटिफिकेशन मैं टेलीग्राम पे तो अपना शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप टेलीग्राम से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा और आप इसे अपने स्तर से पढ़ लीजिएगा। आप लोग बोलेंगे नोटिफिकेशन आया कैसे? देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो भी सेंट्रल लेवल की वैकेंसी आती है ना, रोजगार समाचार में पब्लिश होता है। और आप सबको बता दूं, कल के डेट में रोजगार समाचार जो है पब्लिश होने वाला है। हर फ्राइडे फ्राइडे को रोजगार समाचार पब्लिश होता है। तो कल फ्राइडे है 19 तारीख को, तो रोजगार समाचार में कल ये पब्लिश हो जाएगा और कल ही ये प्रिंट आउट आप लोग को डिजिटली मिल जाएगा। लेकिन आप लोग बोलेगा पहले कैसे आ गया नोटिफिकेशन? तो देखिए फ्रेंड्स, रोजगार समाचार जब भी आता, रोजगार समाचार वन वीक पहले ही जो है ना ऑफलाइन जो है शेयर हो जाते हैं, ऑनलाइन जो है बाद में आता है, थोड़ा सा समय लगता है। तो चार दिन पाँच दिन पहले, मान लीजिए अट्ठारह तारीख को ये पब्लिश होने वाला है सपोज, तो चार दिन पाँच दिन पहले ना ऑफलाइन पब्लिश हो जाता है, एक हफ्ता पहले मान के चलिए। तो ये ऑफलाइन देख सकते हैं, ये बिल्कुल जो है रोजगार समाचार का ऑफिशियली और ऑथेंटिक जो है न्यूज है, इसमें कोई आपको जो है गड़बड़ नहीं मिलेगा। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि गड़बड़ नहीं, गड़बड़ नहीं है, आप लिख के रख लीजिए एक सौ एक परसेंट अगर सब चीज़ सही रहा तो आपका बीस तारीख से फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे। जैसे होता क्या ना, वैकेंसी आती भी है, रिजेक्ट भी हो जाती है बाद में चल के, तो ऐसा नहीं है नहीं रिजेक्ट होने वाला है। ये वैकेंसी हंड्रेड एंड टेन परसेंट सत्य है और सही वैकेंसी है। आप रोजगार समाचार कल के डेट में आएगा तो आप पढ़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। अब बात करते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन। आपका फॉर्म भरने के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? देखिए सबसे पहले क्वालिफिकेशन को समझिए, इसमें मल्टीपल तरह के लोग फॉर्म भरेंगे। दसवीं आप पास हैं तो वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो मिस करिएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए पहले बोला गया कि मैट्रिक पास होना चाहिए, प्लस यहां लिखा गया आईटीआई पास होना चाहिए। मतलब क्या कि पहला दसवीं प्लस आईटीआई, इसमें से अगर आप पास हैं दसवीं के साथ साथ आईटीआई, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। अब आईटीआई किस किस आ, मतलब ट्रेड में चाहिए, तो एनसीवीटी एससीवीटी किसी भी रिकॉग्नाइज जो है आपका इंस्टीट्यूट होना चाहिए। आप देखिए ट्रेड बोला गया fitter, electrician, instrument mechanic, mill writer, maintenance mechanic, mechanic radio and TV, इसके अलावा electronics mechanic, mechanic motor vehicle, wireman, tractor mechanic, armature and coil winder, mechanic diesel, heat engine, turner, machinist, refrigeration and air condition mechanic. तो इसमें से किसी भी ट्रेड से आप आईटीआई किए हैं और साथ साथ दसवीं पास हैं, कितना हो भी परसेंट के साथ, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो परसेंटेज मायने नहीं रखता, क्योंकि Selection Process रिटन एग्जाम के बेस होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बेस पे सिलेक्शन होगा। दूसरा क्वालिफिकेशन समझते हैं यहाँ पे, और मैं यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, मैट्रिकुलेशन प्लस आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है। ऊपर के जो ट्रेड है इसमें से किसी भी ट्रेड से अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखा हुआ है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यानी दसवीं के साथ साथ अप्रेंटिसशिप यहाँ पे बोल दिया। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग कहते हैं ना कि अप्रेंटिसशिप करने से क्या फ़ायदा है, यहाँ आई ना बात, मैं तमाम जो है वीडियो बनाता हूँ अप्रेंटिसशिप को लेकर। Railway के द्वारा अप्रेंटिसशिप आती है, इसके अलावा आपका जो है आईओसीएल के द्वारा अप्रेंटिसशिप आती है, अलग अलग ट्रेड वाइज बहुत तरह की अप्रेंटिसशिप आती है।
तो उसमें अप्रेंटिसशिप मांगा जाता है। तो देख रहे हैं ना यहाँ पे दसवीं के साथ साथ अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है इसमें से किसी भी ट्रेड से, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। देख रहे हैं ना यहाँ अप्रेंटिसशिप का आ गया ना मतलब मसला, तो ये होता है। अब यहाँ पे और बोला गया है अगर आपने मैट्रिक के साथ साथ तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ है मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल में या इलेक्ट्रॉनिक्स में या ऑटोमोबाइल्स में, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। यानी क्या कि मैट्रिक के बाद जो है थ्री इयर्स का जो आपका डिप्लोमा होता है, थ्री इयर्स मैं यहाँ लिख देता हूँ, थ्री इयर्स का जो है डिप्लोमा, जी हाँ दोस्तों डिप्लोमा, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें जो ट्रेड है डिप्लोमा में मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ऑटोमोबाइल्स है। अब आता है यहाँ पे और में, देखिए यहाँ पे और में, यहाँ देख रहे हैं ना, यहाँ पे लिखा है इंजीनियरिंग भी अगर आपने किया हुआ है, मतलब सॉरी और में कॉम्बिनेशन या various stream of this engineering discipline from recognise institute listed of ITI. और में यहाँ देखिए नोट में लिखा हुआ है कि degree in engineering disciplines are above will also be acceptable. मतलब क्या, देखो कोई बंदा जो है बीई बी टेक किया हुआ है इसमें से किसी भी ट्रेड से, वो भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। तो इतने तरह कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे बारहवीं के बाद जो है अगर कोई यहाँ पे जो है बीई बी टेक किया हुआ है, बीई या बी टेक, वो भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। तो सबके लिए मौका है फ्रेंड्स, आप सबको पता है बहुत ही ज़बरदस्त भर्ती होती है, Salary के मामले में भी सब चीज़। अब यहाँ पे देखेंगे तो रिजर्वेशन लागू होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया एस सी एस टी को पाँच साल का अपर एज में छूट मिलेगा, ओबीसी को तीन साल, ईडब्ल्यूएस को यहाँ पे बेनिफिट्स मिलेगा रिजर्वेशन, एक्स सर्विसमैन को भी यहाँ पे बेनिफिट्स जो है मिलने वाला है। अब यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा सबसे पहले, यही इसका जो Selection Process होता है। थ्री फेज में आपका एग्जाम होता है, मैं आपको बताऊंगा अभी, अभी आप लास्ट में देखिएगा। अब देखिए फी की बात करें तो पाँच सौ रुपये Application Fee लगता है, और इसके बाद से S T, S C S T, ex serviceman, female, transgender और ई बी सी को यहाँ पे देखेंगे तो ढाई सौ रुपये आपको जो है Application Fee यहाँ पे लगता है। अब ये जो ढाई सौ रुपये है ना, बाद में चल के रिफंड हो जाता है, और इसमें से जो है पाँच सौ रुपये जिसका लग रहा है उनको जो है ढाई सौ रुपये बाद में रिफंड हो जाता है। तो वो आगे आता है फ्यूचर में आपको रिफंड, जब आप पहला एग्जाम दे देते हैं ना तो पैसे बाद में रिफंड हो जाते हैं। देखिए लिखा हुआ है refundable amount of examination fee जो है यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे दिए जाएंगे। यानी फ्रेंड्स ढाई सौ रुपया फी जो है आपका जनरल ओबीसी को, और बाकी जो एस सी एस टी है उनको एक भी रुपया Application Fee नहीं लगता है, वो बाद में रिफंड होता है। फिलहाल आपको लेंगे फॉर्म भरते समय, लेकिन जब पहला एग्जाम देंगे ना उसके बाद से रिफंड हो जाएगा। यहाँ पे बोला गया कि रिक्रूटमेंट का प्रोसेस जो है आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको शेयर कर दिया जाएगा। तो ये सारे आरआरबी की वेबसाइट है, सभी आरआरबी की वेबसाइट पे हो सकता है तो कल आपको जो है डिटेल नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे डिटेल नोटिफिकेशन आएगा हम आपको जो है अलग अलग तरीके से आपको बता देंगे सारी इन्फॉर्मेशन को। अभी फिलहाल जो इस वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पे बात करें एलिजिबिलिटी को लेकर सारी जानकारी मैंने आपको दे दिया, Age Limit को लेकर जानकारी दे दिया। अब फॉर्म भरने का जो प्रोसेस है, हम जैसे आवेदन स्टार्ट होगा हम आपको जो है फॉर्म भरने का भी प्रोसेस यहाँ पे आपको बता देंगे। तो ये नोटिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो मेरे टेलीग्राम से जुड़िए, टेलीग्राम पे मैं आपको शेयर कर दूंगा। थोड़ा सा मैं आपको Selection Process की बात करूं तो देखिए ये इसका Selection Process रहता है। पहला स्टेज में आपका जो है सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पे होता है।
अब पहला स्टेज आप कंप्लीट कर लेते हैं, यहाँ पे सी बी टी वन, तो यहाँ पे आपका स्टेज टू होता है, फिर आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होता है और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। यही चार स्टेज आपके रहते हैं, ये चार स्टेज आपका Selection Process है। पहला जो स्टेज होता है आप देखेंगे तो मैथ से बीस क्वेश्चन, इसकी वजह से जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से पच्चीस क्वेश्चन, जनरल साइंस से बीस question, general awareness current affair से दस क्वेश्चन। तो ये आपके जो है पहला एग्जाम रहता है जो साठ मिनट में आपको सॉल्व करने होते हैं। इसमें आपका मेरिट बनेगा। उसके बाद से आपका जो है स्टेज टू के लिए बुलाया जाएगा। स्टेज टू में देखेंगे तो आपका पार्ट ए और पार्ट बी का जो है यहाँ पे आपका हो जाता है। तो जैसे पार्ट ए में देखेंगे तो मैथ से क्वेश्चंस रहते हैं, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से क्वेश्चंस रहते हैं, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग से क्वेश्चंस रहते हैं और करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चंस रहते हैं। ये नब्बे मिनट का पार्ट ए होता है। और रिलेवेंट ट्रेड, जिस ट्रेड में आप फॉर्म भरेंगे उस ट्रेड से पचहत्तर क्वेश्चंस आपको रहेंगे, इसमें आपको एक घंटा समय मिलेगा। टोटल यहाँ पे जो है एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, ढाई घंटे का आपको समय यहाँ पे मिलता है। तो ये इसका Selection Process होता है फ्रेंड्स। आई होप आपको इस भर्ती के बारे में जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा बीस तारीख को हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो आप जो है वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। अपने उन सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए जो इस तरह के क्वालिफिकेशन को रखते हैं। यहाँ पे पढ़ लीजिएगा आप लोग भी, यहाँ पे देख रहे हैं ना, मैंने लिखा भी, आपको समझाया भी डिटेल में, तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इस तरह क्वालिफिकेशन जो भी कैंडिडेट्स रखता है उनको आप जरूर भरिएगा और उनको बोलिएगा कि आप तैयारी करो, बहुत ही अच्छी वैकेंसी जो है Railway में निकल कर आ चुकी है। आई होप आपको समझ में आएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।